क्या आप बता सकती हैं कि इनमें से प्रत्येक लागत व्यावसायिक गतिविधियों में कैसे काम करती है?
जरूर, मैं उन्हें एक एक करके समझाती हूँ। प्रत्यक्ष बनाम अप्रत्यक्ष लागत विभिन्न लागत वस्तुओं के साथ उनके सहयोग पर आधारित है। एक लागत वस्तु एक मद या वस्तु है जिसके लिए लागत अलग से मापी जाती है। यहाँ कुछ सामान्य प्रकार की लागत वस्तुएं हैं। आउटपुट लागत वस्तुओं को परिभाषित करने का सबसे आम तरीका है। यह एक व्यवसाय के आउटपुट पर आधारित है, क्योंकि एक व्यवसाय अपने आउटपुट के उत्पादन या निर्माण की लागत जानना चाहेगा। ऑपरेशनल व्यवसाय के भीतर एक विभाग या एक विशिष्ट ऑपरेशन या प्रक्रिया पर आधारित है। उदाहरण के लिए, कोई व्यवसाय ग्राहक सेवा कॉल की लागत को माप सकता है। व्यावसायिक संबंध व्यवसाय के बाहर एक इकाई पर आधारित है। उदाहरण के लिए, लागत प्रत्येक आपूर्तिकर्ता या ग्राहक के लिए एकत्र की जा सकती है। प्रत्यक्ष लागत वे हैं जो लागत वस्तु या वस्तुओं से सीधे और आसानी से पता लगाए जा सकते हैं। अप्रत्यक्ष लागत वे हैं जो आर्थिक रूप से किसी लागत वस्तु के लिए निर्धारित नहीं किए जा सकते हैं और इसलिए इन लागतों को एक लागत वस्तु या वस्तुओं को आवंटित किया जाना चाहिए।